तो आज की वीडियो बात करेंगे सैमसंग की इस साल की सबसे बहतरीन टीवी के बारे में और अगर आप प्लान करें एक 4K टीवी लेने का तो ये वीडियो मिस मत करना क्योंकि मैं बात करने वाला इस वीडियो में सैमसंग की TU8570 के बारे में बताएंगे सारे स्पेसिफिकेश क्या नया लाय है 2020 में सैमसंग ने सब कुछ कवर होगा इसी वीडियो में लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार बिलिट के हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए घंटी बजाईए टन टन चुरुवात करते हैं वीडियो की नमस्कार दोस्तों मे अच्छी चीज़ लगी परसनली मुझे इसकी पिक्चर कॉलिटी और मैं हमेशा आप सभी को रिकमेंड करता हूँ कि पिक्चर कॉलिटी अगर अच्छी नहीं है तो टीवी लेके मतलब नहीं होगा तो यहां पर सैमसंग ने बहुत अच्छा काम किया है डीटेल में डिसकस अच्छी होने वाली है इसी के साथ आपको टीवी में देखने मिल जाएगा ब्लूटूथ 4.2 जो कि बहुत बड़ा माइनस पॉइंट होगा बाकी सब टीवी आपको दे रहे है ब्लूटूथ 5.0 जो सबसे लेटेस वाला है यहां तक ही जो बज़ेट ब्रैंड है वी यू, आपको ब्लूटूथ 5.0 देख रहे है और यहां पर सैमसंग आपको दे रहा है 4.2 जो कि बहुत बड़ा माइनस पॉइंट होगा आगे बढ़ते इसके स्टैनर स्पिसिफिकेशन में तो यहां पर आपको कंटेंट प्रवाइडल में अमेजन प्राइम, नेट्फिक्स, आपको वही ऑपरेटिंग सिस्टम देखने मिलता है और टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम का एक माइनस पॉइंट यह होगा कि यहां पर आपको आपको अप्स हैं वह साइडलोड नहीं कर पाऊगा, और एक माइनस पॉइंट होगा इसी टीवी का और जहां तक बात है आपको स्क्रीन शेरिंग का такую ओप्स्ट 나오रोड चैनल जाएगा, प though, इसी के मिल जाएसी साथその साथ आपको स्क्रीन शेरिंग का ऑप्शन मिल जाएगा कि इसके दुरूबाइल अकंटेन आपके TV में देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे एक और नई चीज सैमसंग ने लेकिया है, इस साल sound mirroring के बारे में, जो मतलब आप जबी भी casting करते हो आपके phone से TV में, तो उस समय जो audio आता था, phone की तरफ से आता था, most of cases में कभी-कभी TV से भी आता था, लेकिन यहाँ पे सैमसंग के इस TV में आपको sound mirroring मिलेगा, जिसके तुरू आपका जो audio है वो भी TV से ही मिलेगा, जो कि बहुत अच्छी बात होगी इसी TV की, और जहां तक बात है कि इस साल सैमसंग ने क्या नया लाय है, उनकी जो 4K की TV है, तो यहाँ पे आपको dual LED pack lighting देखने मिल जाएगा, जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी, इसके थूरू LED के जो numbers है, या फिर बोलते हैं, जो brightness हो काफी बढ़ जाएगी, इसी के साथ ही जाएगी यहाँ बात करें, इसके major factor के बारे में जो होता है picture quality, तो यहाँ पे जो processor लगाए गया है, वो है crystal processor, और सबसे खास बात इस series के, यहाँ पे आपको pure color technology देखने नहीं मिलेगी, यहाँ पे आपको Samsung ने नया लाया है, specially इस series के लिए यहाँ पे आपको dynamic crystal color technology देखने मिलने जोने, contract enhancer जो Samsung की बनाई की technology है, वो सभी का support आपको देखने मिल जाएगा इसी TV में, और दोस्तो अगर आप gaming के शौकीन और gaming करना आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, तो यहाँ पे आपको Samsung auto motion plus का support दिया गया है, जिसके तुरू आप gaming करते हो, ज़रा भी आपको lag देखने नहीं मिलेगा, screen blur नहीं होगा, motion और action और scene होगा, उसमें आपको tension लेने नहीं बात नहीं, एक दाम perfect नहीं चलेगा, और एक भी lag ज़रा भी देखने नहीं मिलेगा, और दोस्तों एक चीज में आप सभी को बताना चाहूँगा, जो मैंने वीडियो के स्टार्ट में बोला था कि picture quality के बारे में, तो picture quality को measure करने के लिए Samsung हमेशा यूज करता है, उसका picture quality index, जिसको बुलते PQI, तो यहाँ पे जो PQI की जो value है, बहुत जबर्दस है, मतलब आपको बताऊंगा, उसकी picture quality index जो है, वो 2800 दिया है, अगर मैं इस picture quality का value है, अगर इसको मैं compare करूँ, जो Samsung की पिछले साल की CDC, RU7470, तो उसका 1900 PQI था, और यहाँ पे आपको 2800 का PQI देखने मिला है, मतलब इससे आप अंदाजा लगा सकते हो, कि picture quality कितनी जादा ही अच्छी होने वाली है, तो अगर आप प्लान करो, एक 4K TV 2020 मिलेने के लिए, तो यह मैं आपको strongly recommend करूँगा, जरू इस TV को consider कीजिए, और हो सके तो इसकी buying link अगर मुझे मिली तो मैं description में डाल दूँगा, आप वहाँ से check out कर सकते हो, और मैं आपको बताना तो भूली का कि यहाँ पे कौन को से variants है, तो यहाँ पे आपको 43 इंच का variant देखने मिल जाएगा, 55 और 65 यह तीन वेरेंट आपको देखने मिलेंगे, इसी TU 8570 में, और बात कर लें यहाँ पे Samsung ने क्या नया लाया है, इस साल 2020 में उनकी TV ओले series में, तो यहाँ पे आपको TU 8570 में, आपको बोलते हैं यह Ambient Mode देखने मिल जाएगा, Ambient Mode का मतलब है कि समझ लो आपने TV लगा दी है, वाल मांट करा लिया हो, उसमें आप फोटो लगा लगा तो आप टीवी एकदम बोलते हैं, आप उसको split कर सकते हो, मतलब समझ लो आप एक तरह देख रहे हो, Special Ops को series, और दूसरी तरह देख रहे हो आप Netflix से series, ऐसा आप दोनों parallel ही देख सकते हो, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कोई देखना पसंद करेगा, लेकिन यहाँ पर आपको यह feature आपको Samsung की तरफ से देखने मिल जाएगा, इसी साल 2020 में, इसी के साथ यह साथ Samsung ने इस साल उनकी TV के design ने उनको improve किया, यहाँ पर आपको 3 bezel-less design देखने मिल जाएगा, जिसका मतला भी कि TV के 3 साइट आपको bezel दरा भी नहीं देखने मिलेगा, लेकिन छोटा सा bezel एक तम हलका सा bezel देखने मिलेगा, तीवी के bottom side में, जो की एक बहुत अ लेकिन वो मुझे उतना पसंद नहीं है, इस सेरीज ने मुझे इसकी picture quality, PQI index बहुत अच्छा लगा, और मैं safely assume कर सकता हूँ, कि यहाँ पे एकसी picture quality बहुत जाधा अच्छी होने आ लिए, तो यहाँ पे अगर आप प्लान करें, एक 4K TV लेने का उसमें 3 variant है, जैसे मेरे ब सेक्शन में, इसी के साथ आपके सवाल सुझाओ, कोई भी राय हो तो जरूर लिखना कमेंट सेक्शन में, कोशिश करूँगा आपके सवालों को जवाब दू, इसी के साथ अगर यह वीडियो अच्छा लगा है, तो लाइक करना, भाई, लाइक करोगे तो भाई, बहुत वाची वाची प्याइग भाई